Hope broken dreamer is your mind. Oh, all the scars left, leave them behind.
दोस्तों, अगर आप अपना Voter id कार्ड में करेक्शन किए हैं या फिर मोबाइल नंबर ऐड करे हैं, कुछ भी आप इसमें किए हैं, तो आपका रेफरेंस नंबर आपको मिला होगा। अगर आपको अपना रेफरेंस नंबर याद नहीं है या फिर खो गया है तो कैसे आपको पता चलेगा आपका डॉक्यूमेंट का स्टेटस क्या है, हुआ है या नहीं। उस प्रोसेस को मैं, मैं उस प्रोसेस को मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ। बहुत ही सिंपल तरीका है दोस्तों, वीडियो में ज़रूर बने रहिएगा। तो देखिए, पहले आपको गूगल पे आ जाना है, आके यहाँ में सर्च कर देना है epic dot government dot in या फिर voters dot epic dot government dot in आप सर्च करेंगे तो आपको सही पोर्टल सामने मिल जाएगा और साइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। तो यहाँ पे आप कुछ भी लिख के सर्च कर देंगे E C I dot government dot in या फिर voter dot E C I dot government dot in. तो आप जो है यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा आपको, इसमें आपको लॉगिन में क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो ऑफिशियल साइट है वो ओपन हो जाएगा। आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और पासवर्ड डाल के और कैप्चा को फिल कर देने के बाद आपको यहाँ पे रिक्वेस्ट ओ टी पी में क्लिक कर देना है। नीचे देखिए जो रिक्वेस्ट ओ टी पी यहाँ पे दिख रहा होगा, इसमें आपको क्लिक कर देना है कैप्चा को फिल करने के बाद। उसके बाद आपको मोबाइल में एक ओ टी पी सेंड किया जाएगा, ओ टी पी को यहाँ में फिल कर देना है। देखिए मैं यहाँ में ओ टी पी फिल कर दिया। उसके बाद वेरीफाई एंड लॉगिन में क्लिक कर देना है, तो आप सही तरीके से लॉगिन हो जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए ट्रैक स्टेटस का ऑप्शन आपको दिखेगा, या फिर आप यहाँ पे एपिक डाउनलोड का ऑप्शन में भी जाके चेक कर सकते हैं। पहले ट्रैक एप्लीकेशन में जाते हैं, उसके बाद यहाँ पे देखिए रेफरेंस नंबर तो आपके पास तो है ही नहीं, तो आप क्या करेंगे इसमें इनके इस, इस केस में आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे जो डाउनलोड एपिक है इसमें क्लिक कर सकते हैं, या फिर आप बैक जाके यहाँ पे देखिए जो नीचे वाला ऑप्शन है एपिक डाउनलोड, यहाँ पे जाने के बाद आपका जो Voter id card नंबर है उसको आपको टाइप कर देना है, स्टेट सेलेक्ट करना है, सर्च में क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका डिटेल्स यहाँ पे शो हो जाएगा। उसके बाद जो नीचे यहाँ पे देखिए सेंड ओ टी पी का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, सेंड ओ टी पी में आपको क्लिक कर देना है। आपको मोबाइल में एक ओ टी पी सेंड किया जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ में अपना ओ टी पी टाइप करके वेरीफाई में क्लिक कर देना है। अगर आप मोबाइल नंबर ऐड करे हैं, अगर यहाँ पे नहीं दिखा रहा है, अगर आप, आपको दिखा रहा है आपका मोबाइल नंबर ऐड नहीं है तो समझ जाइएगा आपका मोबाइल नंबर ऐड नहीं हुआ है। अगर हो गया है तो आपको इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। अगर आप, अगर आप एड्रेस चेंज करें हैं तो आपको यहाँ पे इसी तरह प्रोसेस करते हुए आगे जाना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपका एपिक के लिए जब आप अप्लाई करे हैं, ओ टी पी डाले हैं, तो यहाँ पे डाउनलोड एपिक का एक ऑप्शन आएगा। डाउनलोड एपिक में आप क्लिक करेंगे, आपका Voter id कार्ड डाउनलोड हो जाएगा और इसको आप ओपन करके अपना एड्रेस चेंज करना है कि करने के लिए दिए हैं तो आप यहाँ पे एड्रेस चेक कर लेंगे। अगर एड्रेस चेंज हो गया है तो समझ लीजिए आपका काम हो गया है, अगर नहीं हुआ है तो सोच लीजिए पेंडिंग में है, अभी भी प्रोसेस में है। तो इस तरीके से दोस्तों अपना कोई भी एड्रेस आप कोई भी करेक्शन किए हैं इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं। आई होप दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दोस्तों मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.